हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे सब पढ़ाई करते होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Prashnawali 2.2 का क्वेश्चन नंबर जो है वह यानी कि फर्स्ट का जो है वह 4 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम पिछले वीडियो में जो है वह 3 नंबर किए थे। निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जो है वह जांच कीजिए। ये क्वेश्चन है, तो चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं। ठीक है, ये जो है वह 4 नंबर जो दिया हुआ है उनको हम पहले लिख लेते हैं। दिया है, क्या लिख लेते हैं? तो दिया है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है 4, ये जो है वह यू स्क्वायर प्लस ये एट यू, ये जो है वह कहता है शून्यक निकालने के लिए, तो बराबर 0 कर दीजिए। ठीक है, बराबर 0 कर दीजिए और जो है वह अब इनका शून्यक निकालते हैं। तो देखिए ये जो है वह फोर यू को जो है वह हम क्या लिख सकते हैं, चार गुने यू गुने यू। एट यू को क्या लिख सकते हैं, ये हम लिख सकते हैं चार गुने दो गुने यू। तो देखिए यो यू जो है वह दोनों में मिल रहा है, 4 भी जो है वह दोनों में मिल रहा है। इसमें 4 और यू जो है वह उभयनिष्ठ है, तो यहाँ पे जो है वह हम 4 यू जो है वह इससे हम उभयनिष्ठ है तो कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे जो है वह क्या बचा हुआ है, तो 4 यू में इस वाले में जो है वह क्या बचा हुआ, खाली यू बचा हुआ है, तो यू प्लस इस वाले में सिर्फ 2 बचा है तो 2 बराबर 0। अब यहाँ पे हम लिखेंगे यदि, यदि चार यू बराबर जीरो हो तो यू बराबर कितना हो जाएगा, 0। यानी देखिए two x equal to zero रहता है तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाता है, टू यानी जीरो हो जाता है, यानी जीरो बटा टू यानी जीरो हो जाता है। तो उसी प्रकार से यहाँ भी हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे जो है वह यदि u plus two equal to zero हो तो यू बराबर जो है वो प्लस टू इससे चल जाएगा तो ये माइनस टू हो जाएगा। ये इतना हो गया। तो अब देखिए अब जो है वह जांच करने के लिए कहता है, एक जो है वो अल्फा का वैल्यू, एक जो है वह बीटा का वैल्यू हो जाता है। चूंकि अल्फा बराबर जीरो तथा बीटा बराबर जो है वह माइनस टू। अब जो है वह जांच करने के लिए कहता है तो यहाँ पे हम जांच लिख देंगे और जो है वह हम जांच करेंगे। ठीक है, तो जांच करेंगे और यहाँ पे जो है वह ए बी सी का भी वैल्यू लिख दीजिए। यहाँ पे देखिए फोर यू स्क्वायर और ये एट यू है। यहाँ पे हम यानी कि द्विघात बहुपद का जो है वह यानी द्विघात बहुपद का जो है वह व्यापक रूप होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस ये बी एक्स प्लस सी। तो एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट और यहाँ पे इनको कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर ए इक्वल टू चार और ये बी इक्वल टू ये जो है वह आठ हो जाएगा तथा कांस्टेंट टर्म इसमें नहीं है तो ये हमारा सी इक्वल टू जीरो हो जाएगा। सिंस शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल यानी कि अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है formula minus B by A, यानी minus B by A, minus B का मतलब हो गया माइनस एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक बटे जो है वह ये एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये जो है वह फॉर्मूला होता है। तो देखिए अल्फा, अल्फा के स्थान पे क्या है, तो ये हमारा जो है वह अल्फा के स्थान पे जो है वह यानी कि जीरो है, तो ये हमारा जीरो प्लस बीटा के स्थान पर माइनस टू, तो माइनस टू माइनस एक्स का गुणांक यानी कि माइनस बी, तो ये जो है वह आठ है और ये ए का वैल्यू चार है, तो चार दूनी आठ। यहाँ पे जो है वह क्या आया हुआ है, तो ये देखिए ये minus two equal to minus two, यानी कि जो है वह दोनों बराबर है। ठीक है, अब देखिए हम निकालते हैं शून्यकों का गुणनफल। ये अब हम निकालते हैं शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल मतलब जो है वह अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है C by A. C by A, C का मतलब होता है अचर पद, कितना हो, क्या होता है, तो अचर पद बटे जो है वह ए का मतलब होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक। ये जो है वह यानी फॉर्मूला होता है, ये आपको हम यानी इंट्रोडक्शन क्लास में बताए थे। अब देखिए अल्फा का वैल्यू है जीरो और बीटा का वैल्यू है माइनस दो, ठीक है, और सी अचर पद यहाँ पे जीरो है और बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक चार है। यहाँ पे देखिए जीरो बराबर जीरो, यानी जांच हो गया। यहाँ पे देखिए जीरो को दो से गुना करेंगे तो जीरो, जीरो बटा चार जीरो हो जाता है, यानी कि जांच कर दिए। तो यही जो है वह इतना ही आप लोग बनाइएगा। और जो दो नंबर यानी कि ये जो है वह क्वेश्चन दो नंबर में आता है, कहीं जो है वह तीन नंबर में आता है आपके बिहार यानी कि बोर्ड के एग्जाम में। ठीक है, तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। और हम आपको एक कुछ बात बता देते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो हम WhatsApp group का लिंक दिए हैं, जाकर आप लोग जुड़ जाइएगा। वहाँ पे जो है वो आपको क्लास का जो है वो नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।